पाकिस्तान में एक बड़ा विमान हादसा हो गया है। लाहौर से कराची जा रही पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की फ्लाइट हादसे का शिकार हो गई। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक विमान कराची एयरपोर्ट के पास रिहायशी इलाके में गिरा। विमान गिरने से कई मकानों में यहां आग लग गई। यह हादसा कराची में लैंडिंग से ठीक पहले हुआ। बताया ये जा रहा है कि विमान में अट्ठानवे यात्री सवार थे। वहीं पीआईए के प्रवक्ता अब्दुल सत्तार ने दुर्घटना की पुष्टि की है। फ्लाइट ए तीन सौ बीस अट्ठानवे यात्रियों को लेकर जा रही थी। विमान लाहौर से कराची जा रहा था और मलिर में मॉडल कॉलोनी के पास जिन्ना गार्डन इलाके में ये दुर्घटनाग्रस्त हुआ। हादसे का वीडियो सामने आया है, जिसमें दुर्घटना स्थल से धुएं के गुब्बारे उठते हुए दिखाई दे रहे हैं। एम्बुलेंस और अधिकारी घटनास्थल पर पहुंच चुके हैं। पाकिस्तानी मीडिया के मुताबिक विमान के उतरने से एक मिनट पहले उसका संपर्क टूट गया था। अट्ठानवे लोग इस विमान में सवार थे। टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से धुआं धुआं चारों तरफ। यहां विमान गिरने से कई मकानों में यहां आग भी लगी और रिहायशी इलाके में ये विमान गिरा। बड़ा विमान हादसा पाकिस्तान में।